नमस्ते और आपका स्वागत है एक और एनर्जी चेक इन में और देख लेते हैं कि इस वक्त की एनर्जी क्या चल रही है। और आप लोगों के बीच में जो भी हो रहा है वो किस लिए हो रहा है और भगवान की क्या मर्ज़ी है इसमें, ये सब कुछ हम देखेंगे। सबसे पहले मेरी सभी बहनों को जो है करवा चौथ की बहुत सारी बधाइयाँ, तैयारी कैसी चल रही हैं ज़रूर कमेंट में बताना, ठीक है। और अपने पार्टनर के साथ वफ़ादार रहना, अपने पति के साथ बिल्कुल जो है रिश्ता पवित्र और मज़बूत बना के रखना, ऐसी भगवान से दुआ करना सबके लिए, और मैं भी यही दुआ कर रही हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए रीडिंग देखते हैं कि क्या कह रही है आपकी रीडिंग। लोगों का रिश्ते में अभी क्या चल रहा है। ठीक है, मैं आपसे एक बात बोलूँ यहाँ पे, जो जो भी आप लोग वीडियो देख रहे हैं, चाहे मेल है या फीमेल है, यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि ये समय आपके लिए स्टैंड लेने का है, आगे बढ़ने का है। दूसरों की बातें सुनने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है ये आपका, कि लोग क्या कह रहे हैं, आपको रोक रहे हैं या आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं, ये सब चीज़ें नहीं आपने देखनी है। आपको यहाँ पे एक्शन लेना है और कुछ भी जो बेकार चीज़ें आपके साथ हुई हैं, घटित हुई हैं, उनके बारे में सोचना नहीं है, गिल्टी फील नहीं करना कोई भी चीज़ के बारे में। इस वक्त जो है पास्ट को सोचने का समय नहीं है ये। ये समय जो है आगे बढ़ने का है, जिसमें आपको नए तरीके के रास्ते मिलेंगे, नए तरीके के लोग मिलेंगे, नए तरीके से स्पिरिचुअल जर्नी में आपको काम करने के लिए एक ग्रुप मिलेगा। कुछ इस तरह से आपको चीज़ें आपके आगे आएंगी, आपको दिखाई जाएंगी ये वाली चीज़ें, क्योंकि यहाँ पे आप अकेले ही, जब आपने फैसला कर लिया है अकेले आगे बढ़ने का, तो वहाँ पे भगवान आपका साथ दे रहे हैं। क्योंकि जब इंसान सच के साथ अकेले आगे बढ़ता है, कोई साथ नहीं देता उसमें, वो अकेले ही आगे बढ़ते हैं, तो वहाँ पे भगवान साथ दे रहा है आपका। आप बड़े ही शांति से, बड़ी चुप्पी साधते हुए आप इस स्पिरिचुअल जर्नी पे आगे बढ़ रहे हो और भगवान ने आपको भर भर के नॉलेज दी है, ठीक है। लेकिन आप इस वक्त इस फाइव ऑफ जो है सॉर्ड का कार्ड क्या कह रहा है यहाँ पे, शेयरिंग के कार्ड के साथ ठीक है, ये ये कह रहा है कि आपके अंदर इतनी क्वालिटी है, इतनी ज़्यादा आपके अंदर नॉलेज है, इतनी ज़्यादा आध्यात्मिक आप तरक्की कर चुके हो जब, तो ये लोग क्यों नहीं देख रहे हैं उसको, लोग क्यों नहीं समझ रहे हैं उसको, क्यों आपके स्पिरिचुअलिटी पे उंगली उठा रहे हैं, क्यों आपकी पवित्रता को नहीं देख रहे हैं। वो वाले विचार, वो वाले थॉट आपके अंदर आ सकते हैं और आप ये चीज़ शेयर भी कर रहे हो दूसरों के साथ, है ना, ये चीज़ें आप शेयर कर रहे हो दूसरों के साथ, फिर भी जो है लोग नहीं देख रहे हैं। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है आपको लोगों की बात नहीं सुननी, लोग क्या कह रहे हैं वह नहीं देखना, आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। और ये मैसेज अभी का है, ठीक है। आपको वो भगवान ने दृष्टि दी हुई है, जिस चीज़ को आसपास के आपसे जो जुड़े हुए लोग हैं वो नहीं देख सकते, आप वो देख सकते हो। आपके अंदर वो ताकत दी है भगवान ने, आपको वो आंखें दी हैं भगवान ने। आप होने वाली चीज़ों को शायद पहले ही समझ जाते हो, या आपको इंट्यूशन हो जाती है, आपको सपना आ जाता है। अपने डिवाइन मैस्कुलिन के साथ आपको बहुत सारे सपने आते हैं, आपको जो सपने आ रहे हैं वो आपके सच होते हैं शायद, क्योंकि यहाँ पे ये जो बाज है ये उड़ रहा है, ये दूर तक देख सकता है बहुत, ठीक है। और कठिनाइयों के सामने भी जो है आप रास्ते को बिल्कुल कहते हैं ना, एक सीधा रास्ता निकाल ही रहते हो, चाहे कहानी कैसी भी हो, चाहे रास्ते कैसे भी हो, परिस्थितियाँ कैसी भी हों, आप एक जो है अपने लिए सरल जो रास्ता आप ढूंढ ही लेते हो और औरों की भी आप मदद कर देते हो। फंसे हुए उलझे हुए लोगों को आप एकदम रास्ता दिखा देते हो, वो वाली एनर्जी है, मदद कर देते हो। आप लोगों के बारे में भी बहुत ज़्यादा सोचते हो और जब आप ऐसा करते हो वहाँ पे आप अपने प्यार के बारे में जब सोचते हो तो वहाँ पे आप टूट जाते हो बिल्कुल, वहाँ पे आप और ज़्यादा उलझ जाते हो और ज़्यादा उलझते चले जाते हो। इस वक्त की एनर्जी ये कह रही है। और इस वक्त डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी क्या कह रही है, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपके कार्ड निकाले हैं। डिवाइन मैस्कुलिन ज़रूर ब्रेक थ्रू कर रहे हैं किसी न किसी चीज़ को, ज़रूर पीछे छोड़ रहे हैं वो, वो भी आपके साथ आगे बढ़ रहे हैं इस जर्नी में। डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी क्या कह रही है? डिवाइन मैस्कुलिन भी अपने अंदर के खुशियों को खोजने की कोशिश कर रहे हैं। वो भी सोच रहे हैं कि कैसे जीवन में एकदम चुप्पियाँ हो गई है, क्योंकि यहाँ पे आप और आपके डिवाइन मैस्कुलिन दोनों ही चुप हैं। अपनी अपनी जर्नी में झांक के देख रहे हैं, अपने अंदर जाके वो खुशी को ढूंढ रहे हैं, ठीक है। अब तक ये इंसान बाहर खुशी ढूंढ रहा था, अब ये इंसान अपने अंदर जाके वो खुशी ढूंढने की कोशिश कर रहा है, जो कि इसको इसके अंदर ही मिलेगी। आप भी और ये इंसान एक ही जो है हो पाएंगे अंदर जाके, तभी ये इंसान आपके बारे में समझ पाएगा, ठीक है।
इन दिनों जो है आपका एक अलग ऑरा रहेगा और आपके डिवाइन मैस्कुलिन बड़े ही उससे आपको देख पाएँगे कि हाँ थर्ड पार्टी और आप दोनों में वो फ़र्क देख पाएँगे, ठीक है, सच्चाई का और अच्छाई का, ठीक है, नेगेटिव चीज़ों का और बुरे प्रभाव का उनको पूरी तरीके से इस वक्त नॉलेज होगी, इस वक्त उनको इंट्यूशन होगी, ऐसा भी यहाँ पे कार्ड बता रहे हैं, ठीक है। और आप लोगों के बीच में क्या होने वाला है? प्यार प्यार। डिवाइन मैस्कुलिन ज्ञान से तो भरपूर है ही, और आपकी एक और उनकी एक अलग अलग है, क्योंकि आपके अंदर मैस्कुलिन और फेमिनिन एनर्जी आपके पार्टनर के अंदर ज़्यादा है, जो वीडियो देख रहे हैं उनके अंदर मैस्कुलिन एनर्जी ज़्यादा है, ठीक है। तो आपके पार्टनर उस चीज़ को समझ पाएँगे, आप में और अपने आप में दोनों की चीज़ों में मैचिंग करने की कोशिश करेंगे आपके पार्टनर, क्योंकि यहाँ पे जो है प्यार ही नज़र आ रहा है हर एक इंसान के लिए, और आपको बड़े ही प्यार से आपके पार्टनर जो है ट्रीट करने वाले हैं, आपसे बात करने वाले हैं, ठीक है। और आपको लेके बहुत सारी बातें वो इंसान सोच के परेशान भी रहने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी टाइम तक आप अकेले रहे हो अपने पार्टनर के बगैर, और आप अपने पार्टनर के बगैर अकेले नहीं रहे, ऐसा आपके पार्टनर ने आपके साथ किया है कि आपको अकेले रहने पे मजबूर किया है। तीन साल से ज़्यादा इस इंसान ने आपको अलग रखा, ठीक है, तीन साल से ज़्यादा इस इंसान को थर्ड पार्टी के साथ हो गए हैं घूमते हुए, और अभी भी आठ महीने से ब्रेक लगा हुआ है, बिल्कुल आठ आठ नंबर है। आप अबंडेंस को भी जो है इस वक्त मैनिफेस्ट कर रहे हो और आप अपने जीवन में रुके हुए पैसों को भी हासिल करने वाले हो। ये स्पेशल मैसेज था बहुत से लोगों के लिए जिनको ज़रूरत थी, ठीक है। और, और आपने इस इंसान को छोड़ दिया है दिल और दिमाग से, आप सोच रहे हैं कि इसको छोड़ना ही पड़ेगा। ऐसा डिवाइन मैस्कुलिन को भी लगता है कि आप इसको छोड़ चुके हैं, कहीं अकेला ना रह जाए आप, इसको ये भी फील हो रहा है इस वक्त, क्योंकि आपको ये इंसान बहुत ज़्यादा खुश देखता है, बहुत ज़्यादा आप में बदलाव देखता है ये इंसान, तो काफ़ी ज़्यादा इसको अंदर से पेन होता है, ये बाहर दिखा नहीं सकता उस चीज़ को, क्योंकि यहाँ पे एक इमेज बनी हुई है जो खून के आग के आँसू हैं, जिसके चारों तरफ ठंडक है, ठीक है। बाहर से भले ही ये इंसान जो है शांत दिखता हो, खुशी में दिखता हो, या फिर ये इंसान बहुत ज़्यादा पैसे वाला है, या इसको बहुत सारे लोग जानते हैं, क्योंकि यहाँ पे अबंडेंस का कार्ड है, ठीक है, बहुत सारे लोग जानते हैं, लेकिन आप वो चीज़ें तो दिख रही हैं आपको, लेकिन इसके अंदर की सच्चाई नहीं दिख रही है अभी भी। अगर अपने पार्टनर से आप जुड़े हुए हैं तो ये चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। अगर आप अपने पार्टनर से अलग हैं तो इस चीज़ को देखने की कोशिश करो, या आपको कार्ड मिला है, ठीक है। और आपको, आप बहुत ज़्यादा आपको कहा जा रहा है कि आप नेचर में अपना टाइम बिताओ, फूलों के साथ, पौधों के साथ, पेड़ों के साथ। नेचर में जितना आप घूमोगे, गार्डन में जितना घूमोगे, उतना ही ज़्यादा आप लोग शांति और शांति आपके मन में, दिल में, दिमाग में जो है छाती चली जाएगी। ये वाली एनर्जी आज का जो मैसेज है आपके लिए यही है, ठीक है। और ये जो, ये आपको जब आप नेचर में घूमेंगे, आपको हर एक जीव जंतु से जो है अलग से ही प्यार होता न, जो है चला जाएगा। और आप देखेंगे भी कि आप उनकी बातें सुन पा रहे हैं, आप उनकी भाषा को समझ पा रहे हैं। ये वाली भी काफ़ी सारी डिवाइन फेमिनाइन में ये ताकत भगवान ने दे के भेजी है, ठीक है। आप सुन सकते हैं वो बातें, आप जो है उनके पेन को, उनकी तकलीफ़ को, उनकी आवाज़ को जो है कैच कर सकते हैं। ये वाली भी ताकत है और भगवान ने तभी आपको ये शक्ति दी है। आप जितना भी हो सके उन बेजुबानों की आपको मदद करनी चाहिए, क्योंकि आपके पास वो चीज़ें हैं, ठीक है। और आप जानते हैं, अवेयरनेस का कार्ड है, आप ये सब कुछ जानते हैं और आप ये सोच रहे हैं क्या मैं पागल तो नहीं हूँ? नहीं, आप पागल नहीं हो, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा अपने दिल और दिमाग जो है एक साथ काम कर चुका है आपका मेडिटेशन के द्वारा या इस जन्म से पहले आप एक शांत स्थिति में रह चुके हो। जो लोग शांत स्थिति में रहते हैं, जो शांत रह के अपने दिल की और मन की आवाज़ को सुन सकते हैं, उनका क्या है कि वो दूसरों की बात कैच कर पाते हैं, दूसरों की बात को समझ पाते हैं, वो वाली एनर्जी है। तो डिवाइन मैस्कुलिन भी आपके बारे में आपको लेके क्या सोच रहा है, डिवाइन मैस्कुलिन अभी आपको लेके क्या सोच रहा है, उसकी करंट फीलिंग आपके लिए क्या है। डेली ही एनर्जी चेक करते हैं, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना, वो आपको फॉलो कर रहा है, आपको देख रहा है। और यहाँ पे वो इंसान जो है आपसे कहीं ना कहीं बहुत ही जल्दी करंट में मिलना चाहता है या आपसे बात करना चाहता है वो इंसान, क्योंकि उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा आपका ये चुप रहना और थर्ड पार्टी को उसने चूज़ किया है, आपको चूज़ नहीं किया। वो जानता है कि आप ये सब बातें उसके बारे में जानते हो अच्छे से, आप कभी उसे अपनाओगे नहीं, ये सब चीज़ें उसके अंदर चल रही हैं। क्योंकि यहाँ पे इंसान ने धोखा भी दिया है, ठीक है? और आपने इस इंसान को पाने के लिए बहुत मेहनत की है और इस इंसान ने कभी आपके लिए एक्शन नहीं लिया, कभी आपको समझा नहीं, कभी आपसे ठीक से बात नहीं की, कभी अपने अंदर की सच्चाई इस इंसान ने नहीं बताई। जितना ये अंदर से जो सच इसने छुपाया है, वही चीज़ इसको आज जो है तंग कर रही है, तड़पा रही है, चुप। ये इंसान इसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन अभी इस वक्त इकट्ठा कर रहा है अपने अंदर। और ये इंसान एस ऑफ़ सॉर्ड कार्ड भगवान इसको कहीं ना कहीं आपके पास भेज रहे हैं। कहीं ना कहीं ये इंसान जो है, कहीं ना कहीं भगवान इस इंसान को आपके पास भेजना चाहते हैं। आपके साथ कहीं ना कहीं आपकी वजह से इस इंसान की बात आपसे कराना चाहते हैं, क्योंकि भगवान ही चाहते हैं कि ये इंसान आपसे अलग हो जाए और वो ही चाहते हैं कि आपकी इस इंसान से बात हो जाए। तो अभी वो क्या कह रहे हैं कि थर्ड पार्टी सिचुएशन होते हुए भी ये इंसान आपसे जो है चाहे थोड़ा ही बात करे या थोड़ा ही मिले या आपका आमना सामना इस इंसान से हो, वो चीज़ें यहाँ पे होती हुई नज़र आ रही हैं। और आपको इस तरह से दर्द में रहने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है जो इस वीडियो को देख रहे हैं। आप अपने टाइम को जो है समझें, अपने टाइम की जो है कदर करें। आपको ये टाइम जो दिया जा रहा है ये आपको दोबारा नहीं मिलेगा। ये इंजॉय का टाइम है, आपकी खुशी का टाइम है, आप जियो और जो आपके अंदर दर्द है उसको निकालो, ठीक है? क्योंकि आपको खुशी के लिए कहा जा रहा है, आपको अपने दोस्तों के साथ मिल के रहने के लिए कहा जा रहा है। अगर आपके लेवल के दोस्त नहीं है तो आप बच्चों के साथ भी रह सकते हो। और इस वक्त जो है ये वक्त आपका बदला जा रहा है, ठीक है? और यहाँ पे डिवाइन यूनियन बहुत से लोगों की बात जो है आपके पार्टनर के साथ मैंने कहा है ना करवाई जा रही जा रही है। भगवान ऐसा मैसेज आपको दे रहे हैं, ठीक है? आज की जो एनर्जी है वो यही कह रही है। रोज़ के डेली के मैसेज होते हैं जो मैं देती रहती हूँ यहाँ पे, ठीक है? और आप नए हैं, नए बहुत से लोग जुड़े हुए हैं, तो आपका स्वागत है इस चैनल पे। और यहाँ पे ट्विन फ्लेम को लेके रीडिंग होती है, चैनलिंग होती है, चैनलिंग मैसेज भी मैं देती हूँ, ठीक है? और कल मैं लाइव आई थी, बहुत सारे जन बाद में आए थे, तो मैं आपको बता दूँ कि मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ कि आपका कोई क्वेश्चन है तो लिख के भेजो, मैं वीडियो में बता दूँगी, ठीक है? क्योंकि लाइव तो आना बहुत मुश्किल है, डेली नहीं लाइव आया जा सकता और डेली ही जो है वीडियो तीन चार आपको नहीं मिल सकती, क्योंकि एनर्जी कभी भी एकदम नहीं बदली जाती। एकदम एनर्जी अगर तुम बार बार वीडियो की तरफ़ कोई ना कोई रीडिंग देख रहे हो बार बार किसी रीडिंग को आप सुन रहे हो तो वो आ, ये जो एनर्जी है ये व्यस्त चली जाएगी। इसका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपने दूसरी देखी है दूसरी देखने के बाद तीसरी आपने देख ली है तो वो दूसरी वाली जो वीडियो देखी है उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। आप एक रीडिंग पे रहें, उस पर फोकस करें, उसका इंतज़ार करें कि उसमें क्या कहा जा रहा है आप लोगों को। तो आप देखेंगे, मैं आपको एक बात बताती हूँ कि जब ना कभी टैरो मैंने सीखे थे कभी छः सात साल पहले की बात है, ठीक है तो मैं एक ही वीडियो से जुड़ी थी, मेरे को टैरो कार्ड के बारे में कुछ नहीं पता था। तो मैं जब मैंने देखा टैरो किसी अपनी मैम का वीडियो मैंने देखा तो वो बातें मेरे साथ हो गई, जो जो मेरी मैडम ने मुझे बताया था। और जब वो घटित हुई, वो कहती थी कि मेरे साथ बहुत कर्मा था तो वो कार्मिक चीज़ों को लेके मैं बहुत परेशान रहती थी। तो जब वो एक कार्ड निकाल के कहती थी कि ये होने ये होगा तुम्हारे साथ तो मैं कहती थी ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा तो कभी होता ही नहीं है, कौन कर सकता है ऐसा? तो वो मेरे साथ घटित हो जाता था। तो मैं कहती थी अरे ये तो जादू हो गया है, ये तो वाकई जादू है। तो भाई जो लोग कभी जानते ही नहीं थे जादू के बारे में, यानी कि मैं, तो मुझे कुछ पता ही नहीं था। तो फिर मैंने सोचा कि एक परेशानी का हल इन कार्ड के अंदर है, तो क्यों ना सबकी मदद की जाए जो वाकई ही परेशान है, जो वाकई इधर उधर फंस रहे हैं, क्योंकि इनमें कोई जादू नहीं है, इनमें सच्चाई होनी चाहिए, इंट्यूशन होनी चाहिए, मन की जो सच्चाई है वो चाहिए, तब जाके टैरो काम करते हैं। और उनके लिए मैंने कभी भी किसी और चैनल को नहीं ढूंढा, ठीक है। मेरे पास एक ही वीडियो मेरे सामने आया था और वहीं से मैंने सीखा और वहीं से मैंने हीलिंग की, वहीं से मैंने जो भी काम सीखा सब वहीं से सीखा, ठीक है। और उसके अलावा कोई वीडियो नहीं देखती थी और मेरे साथ वो सारी बातें मैच भी होती थी। तो वही मैं आपको समझा रही हूँ कि हमें अपने मन को शांत रखना चाहिए, जो हमारे पास है वही में हमें थोड़ा सब्र करना चाहिए और इधर उधर जो है जितना हम भागेंगे उतनी ही हमारी ही एनर्जी जो है वो लो होती चली जाती है, ठीक है। बाकी तो आपकी मर्ज़ी है, है ना। हम, मैंने आपको बताया है उससे क्या होता है, बताने से क्या होता है कि कुछ ऐसी हैं मेरी बहनें, मेरी डिवाइन फेमिनाइन, जो ऐसे नहीं भागेंगी, वो एक ही जगह पे रुक गई हैं। जो मैसेज आपको मिला है वो मिल गया है और बाकी आपने भगवान के इनर वर्क के द्वारा अपने ऊपर काम करने के जो है करके आप इस एनर्जी से बाहर निकल सकते हैं, इस दर्द से, इस तकलीफ़ से, ठीक है? तो फिर से सभी को हैप्पी करवा चौथ और आप सब बहुत अच्छी सी मेहंदी लगाना, बहुत खुशी से रहना, अच्छे से तैयार होना, ठीक है? और फिर मिलेंगे कल एक नए वीडियो में। कल आप मुझे अपनी मेहंदी दिखाना, मैं आपको भी दिखाऊँगी, ठीक है? नमस्ते।